नमस्कार दोस्तों, मार्केट एट 11 में आप सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अगर हम करंटली निफ्टी बैंक निफ्टी की बात करें तो निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड अठारह हज़ार छः सौ पचानवे पे और बैंक निफ्टी आपका ट्रेड कर रहा है अराउंड चवालीस हज़ार सौ पे। अब यहाँ पे हमें समझना है कि मार्केट का मूवमेंट कैसा रह सकता है। तो देखो, पिछले ऑलमोस्ट एक हफ्ते से मैं आपको एक ही चीज़ समझा रहा हूँ कि ग्लोबल मार्केट जो है वो पॉजिटिव है, उनका सेंटीमेंट बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है और उनमें कंटिन्यूसली ब्रेकआउट पे ब्रेकआउट देखने को मिल रहे हैं। तो आपको यहाँ पे क्या है, अगर नीचे डिप पे जा रहा है तो मार्केट गैप अप खुलने के चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं। वैसा ही आज होता हुआ दिखाई दिया है। ओवर द नाइट जो यूएस मार्केट था उसके अंदर काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिला। डाउ करीब आपका 200 पॉइंट के करीब चढ़ के बंद हुआ और नैस्डैक भी करीब करीब आपका यहाँ पे 200 पॉइंट नैस्डैक और डाउ भी करीब 190 पॉइंट ऊपर जाके बंद हुआ। अब इसका सेंटीमेंट क्या है कि हम पॉजिटिव साइड पे ज़्यादा देर तक कामकाज करेंगे। अब इस लेवल पे आपको क्या करना चाहिए इस चीज़ को हम समझते हैं। तो सबसे पहली चीज़ देखो, ऑप्शन चेन डाटा में अगर आप देखोगे तो निफ्टी का ऑप्शन चेन डाटा में आपको देखने को मिलेगा अठारह सात सौ की कॉल पे काफ़ी बड़ा ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, करीब करीब आपका एक करोड़ बावन लाख का है और पुट साइड पे कितना है, एक करोड़ इक्कीस लाख का ओपन इंटरेस्ट। इसका मतलब क्या है, आज के दिन का सबसे इंपॉर्टेंट मेक और ब्रेक लेवल अठारह हज़ार सात सौ ही है। अठारह सात सौ के नीचे अगर आप ट्रेड करते रहोगे तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुकिंग आपकी देखने को मिल सकती है। अदरवाइज़ अगर आप अठारह सात सौ के ऊपर निकल गए तो फिर कहीं ना कहीं आप अठारह हज़ार सात सौ पच्चीस और सात सौ तीस की तरफ बढ़ सकते हो। अब इसमें जो रोल रहेगा वो सबसे ज़्यादा बैंक निफ्टी का ही रहेगा, क्योंकि बैंक निफ्टी पिछले दो तीन दिन से कंटिन्यूसली वीकनेस दिखा रहा था। तो अगर बैंक निफ्टी में प्रॉफिट बुकिंग आना स्टार्ट होती है तो फिर चांसेस बन सकते हैं कि निफ्टी वही अठारह हज़ार छः सौ पचास या साठ की रेंज में आके ट्रेड करना स्टार्ट कर सकता है। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, देखो सिंपल सी चीज़ ये है, ये जो पर्टिकुलर पॉइंट है ये आपका एक रेजिस्टेंस पॉइंट है, क्योंकि हम लास्ट टाइम यहीं कहीं से गिरे थे। आप देख रहे हो ये ये पर्टिकुलर एरिया आपके पास रेजिस्टेंस का एरिया है, ये पॉइंट आप क्लियरली समझ लीजिए। तो आपको नज़र क्या रखनी है, अगर ये इस लेवल के नीचे जाने लगता है, यानी अठारह हज़ार छः सौ अस्सी के नीचे ट्रेड करने लगता है ना, तो फिर आपका जो आज का जो दिन का जो टॉप होगा उसके चांसेस बनने के यहीं पे हो जाएंगे और अठारह सात सौ को क्रॉस नहीं कर पाएगा तो जाहिर सी बात है आपका टॉप बनता हुआ दिखाई देगा। बट अगर अठारह सात सौ को क्रॉस कर देता है, इसके ऊपर सस्टेन करने लगता है, तो फिर धीरे धीरे ये ऊपर अठारह हज़ार सात सौ पच्चीस और सात सौ पचास तक जाने की कोशिश करेगा। ये पॉइंट ध्यान में रखना है। बट प्रॉब्लम क्या है यहाँ पे, देखो सिंपल सी चीज़ ये है, निफ्टी पॉजिटिव है, बैंक निफ्टी वगैरह साइडवेज है। तो अगर बैंक निफ्टी में प्रॉफिट बुकिंग आई, क्योंकि पिछले दो तीन दिन से कंटिन्यूसली बैंक निफ्टी आपका लाल निशान में ही कामकाज कर रहा था, ठीक है। आज एक मॉर्निंग में एक शार्प बाइंग हुई है, उसके बाद जाके ये चवालीस हज़ार सौ के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो इस पर आप नज़र रख सकते हो। एक लेवल है इसका जो इम्पोर्टेंट है, अगर इसके नीचे जाता है तो फिर आप डेफिनेटली इसको सेल करके काम कर सकते हो। लेवल है आपका ये, ठीक है, चवालीस हज़ार सत्ताईस। अगर इसके नीचे ये ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो फिर आपको डे लो तक का टारगेट यहाँ पे देखने को मिल सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। ऊपर बाइंग के लिए मैं यहाँ पे बैंक निफ्टी में कोई ज़्यादा इंटरेस्टेड नहीं हूँ, इवन निफ्टी में भी इंटरेस्टेड नहीं हूँ क्योंकि जगह बहुत कम है। बीस पॉइंट के लिए ऊपर बाय नहीं किया जा सकता, तो वो चीज़ है, क्योंकि अगर थोड़ी बहुत भी प्रॉफिट बुकिंग आई तो अठारह हज़ार छः सौ पचास तक तो ईजिली आ सकता है। ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। आज फिर निफ्टी की एक्सपायरी है तो उस पर भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, उसकी वजह से थोड़ी सी वॉलेटिलिटी हो सकती है, ठीक है। ऑप्शन चेन डाटा मैंने आपको बता दिया, निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों आपको बता दिए हैं। अभी करंटली अठारह हज़ार सात सौ के आसपास ये ट्रेड कर रहा है, तो देखते हैं ये सस्टेन कर पाता है या नहीं कर पाता है, या फिर प्रॉफिट बुकिंग के लिए नीचे आता है, ठीक है। ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन पॉजिटिव है तो थोड़ा सा आप यहाँ पे पॉजिटिव साइड का ही ध्यान रखिएगा, बट इस लेवल पे बाय तो मेरा रिकमेंडेशन नहीं है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।